हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग, मैं एकदम बढ़िया हूँ और आज हम एक बहुत ही बड़े कन्फ्यूजन को यहाँ पर क्लियर आउट करने मिल रहे हैं, सर क्या है वो कन्फ्यूजन, दोस्तों कन्फ्यूजन यह है कि न्यू सिलेबस आने के बाद हमको यह नहीं प हैं एक वीडियो के साथ जो कि आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि हम जानते हैं कि में 2024 से हमारा न्यू सिलेबस अप्लाए होने वाला है, और अभी तक हमें यह नहीं पता है कि CA Inter FM लेवल पर क्या-क्या चेंजिस आये हैं न्यू सिलेबस में, ठीक हमें क्या था और न्यू में क्या हो गया है, सर कुछ बहुत जादा चींज है क्या, क्या हमें बहुत जादा और पढ़ना पड़ेगा, क्या इस न्यू सिलेबस में difficulty level बढ़ गई है, यह सब प्लीज आप सर हमें बताइए, तो दोस्तों यह सारे points को लेकर हम अपनी बात को रखने वाले हैं, तो यहाँ पर हम लोग करने वाले हैं एक chapter wise comparison, हर एक chapter में क्या-क्या illustrations, क्या-क्या practical questions add हुए है, remove हुए है, कोई question के साथ-साथ कोई concept भी add हुआ है, क्या sir delete हुआ है, क्या please आप हमें बताइए, ठीके न, तो चलिए दोस्तों, अपनी कुर्सियों की पेटी हम बांद लीजे, और फटा-फट से हमारे साथ चलिए, इस जर्नी में जहां पर हम clear out करने वाले हैं, the changes in the new syllabus, दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे होंगे, मैंने एक यहाँ पर synopsis बनाया है, एक summary बनाया है, जिसमें chapter name, और concept में addition या deletion, या फिर illustration, practical questions में कोई change है क्या, औ और वो जो new syllabus 2023 में आया है हमारे साथ, उसके basis पर हम discuss करने वाले है, सबसे पहले जो हम बात करें, कि module में भी कोई change आया है क्या, सर जैसा कि हम जानते है, module यहाँ पर हमारे पस 1 and module 2 ही है, तो दोस्तों, जब हम chapter discuss करेंगे, तो हम यह भी discuss करेंगे, कि क्या module में भी कोई change आया है, yes या no, ठीके न, तो चलिए, आप notes अपने बना लीजेगा, so that आपको refer बार बार वीडियो को ना करना पड़े, चलिए दोस्तों, तो अगर आप इस list में देखें, तो पहले जो 6 chapter है, that is, हमारे chapter number 1, that is, scope and objectives of financial management से लेकर, जो chapter number 6 है, financial leverage, हम इसको एक module बोल सकते हैं, जो की old syllabus में सेम था, ठीके न, तो ये हमारा module number 1 हो गया, और जिसमें हमारे chapter number 1, 2, 6 है, इसमें कोई change नहीं है, इसमें कोई change नहीं है, chapter का number, chapter का order सब सेम है, ठीके न, अब module number 1 में एक एक chapter पे बात करते हैं, दोस्तों, सबसे पहले, module number 1 में, जो first chapter है हमारा, scope and objectives of financial management में, ना ही कोई concept में change है, ना ही कोई illustration या practical question में changes है, क्योंकि हम जानते ही कि ये pure theoretical chapter है, ठीके न, आगे चलते हैं, दोस्तों, इसके बाद, दोस्तों, हमारा chapter number 2 है, types of financing in the module number 1, इसमें हमारे कुछ theory topics हटे हैं, कौन कौन से है, yankee bond, samurai bond, और bulldog bond को हमारे syllabus से हटा दिया गया है, ठीके न, यहां स हटा दिया गया है, ठीके, इसके बाद contemporary sources of funding, एक नया theory topic include कर दिया गया है, new syllabus में, तो हमारे 3 छोटे-छोटे theory topics हट गये हैं, और एक छोटा सा contemporary sources of funding हमारे new syllabus में add किया गया है, और क्योंकि हम जानते हैं कि ये भी pure theoretical chapter ही था, तो यहां पर हमारे questions और illustrations में कोई भी change नहीं आया है, ठीके ना, चलिए, आईए, तो हम आगे चलते हैं दोस्तों, ये दोनों बाते हमने कर ली हैं, इसके बाद हमारे जो बहुत ही जादा tested chapter है, that is financial analysis and planning ratio analysis, इस chapter में ना ही कोई concept में change है, और ना ही कोई हमारे पास questions या illustrations में changes है, तो अभी तक देखेंगे कि हमने कोई भी बड़ा या major change encounter नहीं किया है, ठीके ना, पहले तीन chapter के wishes पर, आई दोस्तों आगे चलते हैं, और अब हम बात कर रहे हैं एक और बहुत जादा frequently tested chapter है, that is cost of capital, दोस्तों इस chapter में आप देखेंगे कि हमको एक effective interest rate method पढ़ना पढ़ता था old syllabus में, जो की अब हमें new syllabus में नहीं पढ़ना पढ़ेगा, ये हटा दिया गया है, ये हटा दिया गया है, इसकी वज़ा ये है, कि ये बहुत ही जादा detail में, आपके CA final level पर, FR में और SFM में, that is, SFM भी अब क्या बन गया है, advanced financial management बन गया है, तो वहाँ पर इसको adequately cover किया गया है, इसलिए यहां से इसको हट आ दिया गया है, ठीक है न, चलिए, सर अब questions की बात करें, तो questions में दोस्तों आप देखेंगे कि practical question number 7, जो chapter के end में दिये जाते हैं, उसमें ये practical question number 7, add किया गया है, और ये कौन से topic से related है, तो दोस्तों ये हमारे cost of convertible debentures and cost of preference, ये इसके topic से deal करता है, ठीक है न, ये question, चलि आई दोस्तों आगे चलते हैं, और अब हम बात कर रहे हैं अपने 5th chapter की that is capital structure, capital structure में concept की अगर बात करें, तो यहाँ पर कोई भी change नहीं है, कोई भी change नहीं है, but practical questions यहाँ पर add हुए है, कौन-कौन से 9, 10 and 11, ठीक है न, सर ये कौन-कौन से topic से related है, तो मैंने का, आई देखत है, question number 9, जो add हुआ है, वो MM approach पे है, that is Modglani and Miller approach, ठीक है, उसके बाद, दोस्तों, जो question number 10 है, वो deal करता है, determination of interest EPS under the change in level of sales, तो अगर level of sales change होता है, तो उसमें हमें कैसे EPS और interest की calculation करनी है, इसके ओपर ये question है, और question number 11, जो है दोस्तों, वो deal करता है, evaluation of different capital structures की, तो question में आपको अलग-अलग capital structure दिया जाएगा, और पूछा जाएगा, कि आपके हिसाब से, कौन सा सबसे बहतर capital structure होना चाहिए, इस company के case में, ठीक है न, तो ये 3 questions add हुए है, और कोई भी change, capital structure में हमें देखने को नहीं मिलने वाला है, इंदर new syllabus, दोस्तों, इसके बाद, अपने module number 1 के ये financial leverage की calculation से deal करता है, जो कि एक बहुत ही easy topic है, ठीक न, तो आएगे, अब ही अगर हम अपने module 1 को एक बार फिर से recap करें, तो sir, कोई भी major change आपको नहीं दिखेगा on the level of concepts, हाँ, कुछ नए questions add करने की, कोशिश की है ICI न, जैसे की बच्चों को और जादा clarity देखने को मिलेग ठीक न, चलिए, आइए आगे चलते हैं, और अब हम बढ़ रहे हैं, अपने module number 2 के contents के उपर, दोस्तो module number 2 जो है, वो यहां से हमारा start होता है, ठीक न, जो कि investment decision के chapter से start होता है, आइए एक करके बात करते हैं, कि investment decision और जो बाकी chapters है in module number 2, उसमें क्या-क्या change हुए हैं, दोस् 14, practical question number 14 add किया गया है, जो कि feasibility of acquiring machine के उपर बात करता है, कि क्या इस company को यह vending machine acquire करना चाहिए या नहीं चाहिए, यह आपको investment decision, that is capital budgeting decision rules के basis पर आपको बताना होगा, ठीक न, चलिए, आई आगे चलते हैं, दोस्तों, एक सबसे बड़ा जो change आया है new syllabus में, that is यह पूरा chapter जो हम risk analysis in capital budgeting पढ़ते थे, जिसमें हम sensitivity analysis पढ़ते थे, adjusted rate of return पढ़ते थे, यह पूरा का पूरा chapter हटा दिया गया है, यह पूरा का पूरा chapter यहां पे हटा दिया गया है, दोस्तों, इसकी वज़ा यही है, कि इस chapter को CA final level पर advanced financial management में, बहुत deep में, depth में cover already किया गया है, तो इस वज है कि यह chapter number 9, जो dividend decision था, वो बन जाएगा module number 2 का 8th chapter, ठीक है न, और अब हम देखते हैं कि dividend decisions में, क्या-क्या change आया है, दोस्तों, यहां पर बहुत छोटे-छोटे topics में change है, that is, Graham and Dodd's model, Linter's model, यह दोनों ही model, छोटे-छोटे हैं, और इन दोनों को ही यहां से हटा दिया गया ठीक है न, और एक बहुत ही छोटा theory topic, that is, share buyback को यहां पर add कर दिया गया है, in the new syllabus, ठीक है दोस्तों, हाँ जी साथ, यह बात समय में आ गई है, अब आप बताईए कि questions में क्या-क्या changes आये हैं, दोस्तों, Graham and Dodd's model और Linter's model पे जो illustrations थे, 8, 9, and 10, इनको हटाया गया, और इसकी वज़े से serial order change होगा, तो जो new syllabus में, 8, 9, 10, 11 illustrations है, वो old syllabus में कौन से थे, 11, 12, 13, and 14, ठीक है न, तो यहां पर replace हो गए है, सिर्फ number बतला है, question के अंदर जो matter था, information थी, requirement थी, वो सब कुछ एकदम वैसी ही है, जैसे कि पहले old syllabus में थी, ठीक है न, तो miscellaneous illustrations यहां पर हमारे क्या में replace हो गए है, replace हो गए है, ठीक है न, आइए, सर, कोई practical question 9 add हुआ है क्या, मैंने का, हाँ जी सर, आइए देखते है, practical question number 8 add हुआ है, और practical question number 9 भी add हुआ है, और एक practical question number 1 है, जो remove कर दिया गया है, ठीक है न, सर, जो practical question number 8 है, वो number of shares के उपर है, कि आपको यहां पर calculate करना होगा कि number of shares कितने है, after reinvestment, सर, जो question number 9 है, वो किस पे है, मैंने का, सर, वो calculation of book value shares पे, एक question drafted है, एक अच्छा question है, जो हम देखेंगे, ठीक है, आइए, तो यहां पर practical question number 1, illustrations 8, 9 and 10 ये remove हुए है, और practical question 8 और 9 add हुए है, जो illustrations remove हुए है, उनकी वज़ा से, जो numbering है, जो sequencing है, व यहां पर questions के अंदर कोई change नहीं है, सर्फ sequencing में change हुआ है, चली, इसी के बाद, दोस्तों, ये chapter number 10, अब हमारा बन जाएगा, chapter number 9 in the new syllabus, और इस chapter में क्या-क्या changes है, देखते हैं, तो जो inventory management का, EOQ, ठीक है न, EOQ वाला concept, जो हम पढ़ते थे, inventory management में, दोस्तों, वो working capital management में से हटा दिया गया है, ICI ये कहके हटाया है, इस topic को, कि वो आप costing में already उसको adequately cover कर रहे हैं, ठीक है न, चली, यहां पर दोस्तों, जो illustrations 12, 13, and 14 है, obviously, inventory management से जो related illustrations थे, वो भी हटे, और उसकी वज़े से, again, sequencing में change आया है, तो new में 12, 13, 14, 16, 15, 18, 17, ये सारे जो new syllabus में जो आपको द दिखेंगे study material में, जो illustrations हैं, वो old syllabus में, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ऐसे करके थे, ठीक है, तो ये सारे illustrations की numbering सिर्फ change हुई है, working capital management में, दोस्तों, कोई भी practical question या नया illustration adder नहीं हुआ है, जो था वो वैसा ही, वैसा है, बस यहां पर, जो inventory management से related, जो illustrations थे, वो हटे हैं, ठीक है, तो य इसे के साथ, जो हमारे changes हैं, वो भी complete हो जाते हैं, अब question यह आता है, कि सब इसकी वज़ा से, क्या हमारा difficulty level बढ़ा है, FM syllabus का, तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, कि changes जो हुए हैं, वो बहुत material changes बिलकुल भी नहीं है, तो मैं कह सकता हूँ, कि जो FM का level था, वो एक सबस्दम clarity आ गई है, कि new syllabus में क्या है, और old syllabus में क्या क्या बातें दी हुए हैं, क्या level of question up हुआ है और down हुआ है, तो आपके सभी doubts और apprehensions clear करने के लिए, we are here with detailed chapter wise analysis of strategic management under new scheme, please stay tuned till the end of the video. पहले हम कुछ important points पर ध्यान देते हैं, what are the major changes that have taken place? So one of the major change is that पहले SM में 8 chapters हुआ करते थे, now in the new scheme we have 5 chapters, but that does not mean that कोई 3 chapters completely निकाल दिये गए हैं, in fact उन 8 chapters को consolidate कर दिया गया है, into 5 chapters, so जो पहले 8 chapters हुआ करते थे, उनके topics अब 5 chapters में divide कर दिये गए हैं, also बहुत सारी adjustments, बहुत सारी amendments हुई है, shuffling हुई है topics की, एक chapter से दूसरे chapter में डाल दिया गया है, कुछ topics को remove कर दिया गया है, but on the other hand, उसके बदले काफी सारे नए topics को introduce भी किया गया है, now coming on to the questions, की questions में किस तरह का change हुआ है, so अब आपके questions 3 categories में divide कर दिये गए है, MCQs जो पहले नहीं होते थे, second scenario based questions और descriptive questions डाल दिये गए है, scenario based मतलब case studies और descriptive मतलब जहांपर direct question पूछ लिया गया है, case study नहीं डाली गई है, now the good part is, the good news is, that जो आपके scenario based or descriptive questions हैं, वो पुराने module से ही आए है, कोई भी नया question आपको देखने को नहीं मिलेगा, बस shuffling हो गई है, जिस topic को जिस chapter में shuffle कर दिया गया है, shift कर दिया गया है, उससे related question भी साथ में shift हो गया है, बट कोई new question related to the new topic, वो आपको scenario based or descriptive question में देखने को नहीं मिलेगा, now let's discuss the detailed chapter wise analysis, क्या क्या हुआ है, so first let's discuss chapter 1 में क्या changes होए है, तो अगर बात करें chapter name, तो पहले भी chapter name introduction to SM था, और new scheme के अंडर भी chapter name is same, अब देखते हैं कि यहां से क्या ad किया गया है, कौन से chapter से कौन से topics आए है, new ad क्या किया गया है, और ऐसा भी कुछ है जो completely remove कर दिया गया है, so chapter 1 में, chapter 3 से कुछ topics आए हैं, जैसे कि strategic intent, vision, mission, goals, objectives, यह सब chapter 3 से यहां पर आगया है, so what are the completely new topics that have been added here, so there are two topics, value and value system, जब हम strategic intent के elements समझते हैं, उसमें एक और element add कर दिया गया है, secondly, network of relationship between three levels, so जब हम three level discuss करते हैं strategy के, उसमें यहां पर एक छोड़ा सा topic डाल दिया गया है, network of relationship, now यहां से क्या कुछ remove हुआ है, so yes, there are three topics that have been removed, business policy जो छुरू में आपको एक introduction की फॉर्म में दिया जाता था, वो remove कर दिया गया है, strategic management कैसे relevant है, government और NPO's में, not for profit organizations, यह पूरा part remove कर दिया गया है, including the challenges, now moving further to chapter 2, अब दिखते हैं यहां पर क्या changes होए है, so यहां पर chapter का नाम चेंज कर दिया गया है, पहले dynamics of competitive strategy होता था, now the new chapter name is, strategic analysis external environment, potter's five forces model chapter 5 से, पूरा का पूरा topic यहां पर आ गया है, in chapter 2, newly क्या add हो है, तो काफी कुछ as you can see, has been newly added, strategy and business environment, macro and micro environment, जो आप लोगों को पता है, business environment economics में, हम बहुत बारी से समझ चुके हैं, pestle analysis, international environment, markets and customers, product and industry, यह सारे कुछ new topics आड किये गये हैं, then एक topic होता था, आपके पुराने syllabus में, second chapter में, globalization, इसका बस नाम चेंज कर दिया है, to internationalization, but otherwise, it is more or less the same, chapter 2 से कुछ topics को, chapter 3 और 4 में, distribute कर दिया है, like strategic group mapping, core competency, SWOT analysis, competitive advantage, sustainability of competitive advantage, portfolio analysis, now क्या कुछ remove भी किया गया है, from chapter 2, yes, there are few topics that have been removed, topics like management of linkages, then few small topics like, drivers of change, triggers of change, competitive intelligence, यह रिमुव कर दिया गया है, major change, TOS metrics, completely निकाल दिया गया है, moving further to chapter 3, now chapter 3 का नाम भी, चेंज कर दिया गया है, पहले यह था, strategic management process, now it is strategic analysis, internal environment, so अब यहां पर भी बहुत सारी adjustments हुई है, old syllabus के chapter 2, 5 और 6 के काफी सारे topics यहां पर डाले गये हैं, बहुत सारे topics आड किये गये हैं, और chapter 3 के topics को chapter 1 और 5 में डिवाइड कर दिया गया है, so chapter 2 के कौन से topics यहां पर आए हैं, strategic group mapping, core competency का पूरा concept, जिसमें criteria, CK प्रालाद के criteria वो सब यहां पर डाल दिया गया है, SWOT analysis यहां पर शिफ्ट किया गया है, competitive advantage, sustainability of competitive advantage, all these topics have been shifted here from chapter 2, और Michael Potter की generic strategies, cost leadership, differentiation, focus strategy, यह सब अब आपके chapter 3 में आ चुका है, और chapter 6 से यहां पर कौन सा topic आया है, so strategic marketing techniques, जिसमें हम कुछ 13 techniques परते थे, augmented marketing, synchro marketing, de-marketing, वो सारी techniques, chapter 6 से chapter 3 में आ चुकी है, now let's talk about कि क्या additions करी काई है, so some new topics have been added, like key stakeholders, mandalos matrix, strategic drivers, industrial markets, customers, products and services and channels, कुछ topics बहुती basic हैं, like customers, product, markets, but कुछ topics बहुती important डाले गये हैं, and I am glad that ऐसे topics यहां पर आड किये गए हैं, like mandalos matrix and stakeholders, अब इस chapter से, chapter 1 और 5 में कुछ topics अज़स्ट कर दिये गए हैं, so जो topics chapter 3 में होते थे, उन्हें chapter 1 और 5 में ले जाया गया है, जैसे कि हम अलड़ी डिसकस कर चुके हैं, strategic intent, vision, mission, goals, objectives, chapter 1 में डाल दिया गया है, और जो strategic management का process होता था, model by Fred R. David, stages in strategic management, strategic and operational planning क्या होती है, strategic uncertainty, यह सारे topics, chapter 5 में डाल दिये गये हैं, और क्या कुछ इस chapter से रिमूफ किया है, so just one topic has been removed from chapter 3, which is strategic decision making, so this is the status of chapter 3, now let's see कि chapter 4 के साथ क्या किया गया है, so let me break a very good news, यहां पे chapter 4 को almost same रखा गया है, कुछ major changes नहीं किये गये हैं, पहले आपका chapter का नाम होता था, corporate level strategies, अब इसका नाम कर दिया गया है, strategic choices, but यहां पे जितनी भी strategies हम discuss करते थे, like stability, expansion, growth strategies, retrenchment strategies, सारी की सारी strategies exactly same रखी गई है, हलके फुलके changes करे हैं, which I will tell you, अब यहां पे क्या कुछ दूसरे chapter से आया है, so chapter 2 के जो portfolio models होते थे, answer of matrix, BCG, ADL, GE matrix, यह पुरा portion chapter 2 से यहां पे shift हो गया है, यहां पे क्या कुछ add किया गया है, एक छोटा सा topic add किया है, innovation, which is a very important amendment जो यहां पर करी गई है, बाकी क्या किया गया है, जो आपके types of corporate strategy, जो यह title होता था, इसके उपर एक और heading डाल दी गई है, strategic choices, बिकर हमारे chapter का नाम ही strategic choices है, तो corporate level strategy के जगा, क्या क्लिख दिया, strategic choices, उसके under, बाकी सब कुछ same है, similarly, retrenchment strategy को, यहां पर इन्होंने strategic exit का नाम दे दिया, लेकिन अंदर जो भी आपकी details है, जो भी explanation है, that is similar, right, let's move to chapter 5 now, जहां पर काफी कुछ change किया गया है, so यहां पर भी, जो chapter name है, that has been changed, पहले business level strategies था, अब इसे change कर दिया गया है, strategy implementation and evaluation, जो हमारा 8th chapter में होता था, now, यहां पर आपके chapter 3, 7, और 8 के topics shift कर दिये गया है, पूरा का पूरा 7th chapter यहां पर आचुका है, chapter 8 भी यहां पर पूरा आ गया है, except few topics जो रिमूफ कर दिये गया है, like business process re-engineering, benchmarking, strategy audit, which I believe is not a good change, because यह काफी important topics थे, considering the today's competitive environment, so I am a little disappointed here, और यह हमने उपर chapter 3 में देखी लिया था, that यहां से process, stages, strategic operational plan, or strategic uncertainty, यह chapter 5th में आ गये है, now, नया क्या add किया गया है, so the new topics are, strategic change through digital transformation, then McKinsey 7S model, very important, strategic performance measures, very important, और chapter 5 के जो topics होते थे, potter 5 forces, वो हम देख चुके हैं, chapter 2 में चला गया, और जो potter की strategies थी, वो chapter 3 में चले गया है, now, जो आपके पुराने syllabus के, chapter 6, 7, or 8, वो कहां गये, तो वो तो आपने देखी लिया, chapter 6, 7, 8 को हमने, इधर उधर डिस्टिब्यूट कर दिया, chapter 7 को shift कर दिया, to chapter 5, similarly, chapter 8 को भी पूरा हमने shift कर दिया है, to chapter 5, on the other hand, chapter 6 के साथ क्या किया गया, माम वो तो हमने कहीं पर देखा ही नहीं, except marketing techniques in chapter 3, so that's it, यही एक topic, chapter 3 में adjust किया गया है, बाकी सभी topics have been completely removed from chapter 6, आपकी सारी strategies, financial, SCM, R&D, यह सब कुछ कहतम कर दिया गया है, so these are the changes that have been done in strategic management under new scheme, अगर मैं इसको conclude करूं, इसका करक्स निकालूं, so we can say, that approximately 70% of the syllabus is the same as the old one, on the other hand, 30% ऐसी चीज़े हैं, जो newly added है, और अगर कुछ topics remove होए हैं, so उसी को cover up करने के लिए, कुछ new topics add भी कर दिये गये हैं, which basically means, हमारा burden कहीं पर कम नहीं हुआ है, number of chapters, 8 से 5 जरूर हो गये हैं, but उनी 8 chapters के topics को, 5 chapters में अप कही न कहीं डाल दिया कया है, and last but not the least, ma'am, level of questions, इनका क्या होगा, so it is expected, that the level of questions है, वो अप ही होगा, आपको जादा, case study based questions, scenario questions, देखने को मिलेंगे, in comparison to direct questions, but please don't worry, tension लेने के जरूरत नहीं है, 70% of the things, are approximately the same, so यहां पर, you can feel a bit relaxed, 30% जो भी new additions हुई है, उसके लिए we are there, we are ready with all these changes, and our new courses, under new scheme, so that's all from my end, I hope you find this detailed analysis useful, आप accordingly अपने आगे की preparation शुरू कर सकते हैं, bye everyone, all the best, कर सकते हैं,